अब दावेदारी पेश करते हुए अब ब्रॉंज एडल पाउंग के अदर कॉमेंट्री बॉक्स में हूँ रमन वरोर में संत्रिपा शंकर और साथ में अब जुड़ते हुए संजय दानेचा सिंगलेग होल्ड के ले गए थी डिपया काकरान अब टेक डाउन एफेक्ट किया तो पॉइंट मिलें गए डिपया काकरान रेड कौनः में है और एंजर य रेड्ड सिंगलेट के अंदर रोल ओवर के दो पॉइंट और मिलने चाहिए जिए किस तरह से कंवर्ट कर लिया पॉइंट पे ये दो और शे शूनने से दिव्या काकरान आगे है इस समय पिल्कुल पॉइंट निकालना दिव्या को आया है बहुत ही अच्छे फुन्बे टेकनिक का इस्तमाल किया दिव्या ने और वहीं से गधालो जिसे कि पकड़कर एक टेकनिक का नाम है गधालो तो वो टेकनिक बहुत ही बखुबी निवाया और यहां पर दो अंक और अरजित किये और मुकाबला च्छे शुन्ने पर पहुंचा दिया तो इस तरह से जा रहा है खृपाशंकर की जैसे यह टेकनिकल सुपिरियोरिटी पे दिव्या काकरान जी तकी एक और रोलोवर दो पॉइंट और आज शुन्ने से आगे और अगर यह कट रेंच करके रोलोवर करने करती हैं तो तस शुन्ने की बढ़त यानि टेकनिकल सुपिरियोरिटी से दिव्या काकरान फ्रांस मेडल जीतने में कामयाब हो जाएंगी प्रांस में काकरान जी खेएंगी कि फिरू हो गया लगजतार डॉमिनेट करती रही और खुम्सूर्बी के साथ टेकनिकल सुपिरियोरिटी पर टेन जीरो से इस मकाबले को जीत रिया